नमस्कार दोस्तों, आपका अपने channel baby care with fun में आपका स्वागत है। तो डियर पेरेंट्स, आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, साथ ही साथ आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल भी होने वाली है। आज की इस वीडियो में मैं हम बात करेंगे कि दो भंवर वाले बच्चे कैसे होते हैं, दो भंवर वाले बच्चों का भविष्य, साथ ही जानेंगे कि दो भंवर वाले बच्चों की माता के अगली संतान क्या होती है। तो आइए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताती हूँ कि भंवर क्या होते हैं। जो बच्चों बच्चे के बिल्कुल सर के बिल्कुल एकदम बीचों बीच एक गोला बना रहता है, बालों का एक चक्र सा बना रहता है। वो चक्र किसी बच्चे के तो क्लॉकवाइज होता है तो किसी बच्चे के एंटी क्लॉकवाइज होता है। तो किसी किसी सौ में से एक बच्चे के वो दो भंवर होते हैं, एक लेफ्ट हैंड साइड होगा और एक राइट हैंड साइड। तो जिस बच्चों के दो भंवर होते हैं वो बच्चे बताने वाली हूँ कि मैं आज किस तरीके के होते हैं और उनकी माता के क्या होने वाला है नेक्स्ट बेबी। तो आइए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का वीडियो। दो भंवर वाले बच्चे बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं, नटखट होते हैं, शरारती होते हैं। वो अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और बाहर से बहुत ही ज़्यादा जो है कठोर होते हैं, दान धर्म करने वाले होते हैं, किसी का बुरा नहीं चाहते हैं, लेकिन फिर भी उनके हाथों से किसी ना किसी का जो है बुरा हो ही जाता है। बहुत ज़िद्दी और एकदम अड़ियल टाइप के जो है बच्चे होते हैं। एक जगह जो कहते हैं ना, एक जगह बच्चा टिक कर ही नहीं बैठ सकता, तो उसी टाइप के जो हैं दो भंवर वाले बच्चे होते हैं। बहुत ज़्यादा ज़िद्दी और बहुत ही ज़्यादा शरारती। ऐसे बच्चे बड़े होकर अपना बिजनेस करते हैं, नौकरी करने में इन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं रहता है। ये खुद दूसरों को नौकरी देने में सक्षम होते हैं, खुद से नौकरी करना पसंद नहीं करते हैं। ये बड़े होकर बहुत ही अच्छे और एक नेक इंसान बनते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा शरारती और बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आने वाले इंसान ये बनते हैं। अपनी मम्मी से बहुत ही ज़्यादा जो है प्यार करते हैं। दादा दादी मम्मी पापा सबको एक साथ लेकर चलने वाले जो हैं इस तरीके के ये बच्चे होते हैं। साथ ही साथ जानेंगे कि इनकी माता के अगली संतान क्या होगी। दो भंवर वाले बच्चों की माता के अगली संतान बेटा ही होती है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें। चैनल पर नए होते तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. Bye bye दोस्तों।